तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Oreva कंपनी की इस इलेक्ट्रिक स्कूटी का रिव्यू करने जा रहे हैं। इस मॉडल का नाम है Alish और टू व्हीलर सेगमेंट के अंदर अगर बजट फ्रेंडली ऑप्शन देखा जाए तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसको कंसिडर किया जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। प्लास्टिक बॉडी है पूरी तरह से, कहीं पे भी मेटल का यूज नहीं किया गया है, एलॉय व्हील्स है और लिथियम आयन और लेड एसिड दोनों बैटरी का यूज़ कर सकते हैं। स्पेसिफिकेशन शीट आपके सामने है। यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि वोल्टेज जो है 48 वोल्ट का है और वोल्टेज है 500 वोल्ट का। गाड़ी का वेट है 75 केजी और कि मैक्सिमम कैपेसिटी इसकी 2 परसेंट की है। इसी तरह बाकी की डिटेल्स भी यहाँ पे मेंशन की गई है। ब्रेकिंग सिस्टम शू टाइप है, फ्रंट और रियर में दोनों में ड्रम टाइप का ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। बैटरी की कैपेसिटी 48 वोल्ट की और करंट की कैपेसिटी 24 एम्पियर आवर है। यहाँ पावर कंट्रोलर, चेसिस फ्रेम के बारे में भी बताया गया है। डीसी मोटर लगी हुई है बीएलडीसी टाइप की और स्पीड की बात करें तो 35 टू 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड का क्लेम किया जा रहा है। गाड़ी के बैक साइड में आपको देखने को मिलता है एक टेल लाइट और इंडिकेटर्स का कॉम्बो जो कि अटैच स्टाइल में है, सेपरेट नहीं है। Oreva की ब्रांडिंग और जो पिछला चक्का है उसमें दोनों ओर से सस्पेंशन का सपोर्ट मिलता है। फ्रंट में देखा जाए तो फुट रेस्ट के पास में आपको चार्जिंग पोर्ट और ये स्टोरेज एरिया मिलता है। गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। सबसे पहले ऑन करने पे आपको digital meter पे आपको ये रीडिंग्स देखने को मिलती है, बैटरी का वोल्टेज, स्पीड और बैटरी का temperature. Self start button, lights on करने का स्विच, हाई बीम और लो बीम का स्विच, लेफ्ट और राइट इंडिकेटर और उसके नीचे हॉर्न का स्विच।
ट्रंक के अंदर देखते हैं तो यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट मिलता है मोबाइल को चार्ज करने के लिए। मेन पावर सप्लाई को स्टॉप करने का स्विच बैक में माउंट किया गया है। इसको ऑफ करके गाड़ी को ऑन नहीं किया जा सकता, तो इंश्योर करें कि ये ऑन है स्विच, तभी आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो चलिए अब बारी है गाड़ी के टेस्ट ड्राइव की। हालांकि Oreva कंपनी क्लेम करती है 35 टू 40 किलोमीटर आवर स्पीड का, लेकिन ये क्लेम नहीं किया गया है कि सिंगल राइडर या फिर साथ में एक पैसेंजर और होता है तब। एक बात नोटिस करने की ये है कि इस गाड़ी का हैंडल आपको काफ़ी हल्का लगेगा कंपैरेटिवली कन्वेंशनल जो स्कूटीज है हमारी उसके मुकाबले में। गाड़ी का पिकअप काफ़ी अच्छा है, रेस्पॉन्स भी मोटर का काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे 120 केजी का वेट है इस गाड़ी के ऊपर अभी फ़िलहाल, और मैक्सिमम स्पीड 24 की बता रहा है। हालांकि एक ट्रिक है जिससे स्पीड बढ़ाई जा सकती है, वो है कि इसका जो सेल्फ स्टार्ट स्विच है अगर इसको प्रेस किया जाए तो गाड़ी कुछ हद तक बढ़ सकती है। 3 से 4 किलोमीटर की स्पीड का फ़र्क आता है इसमें। ओवरऑल 50 किलोमीटर की रेंज ये प्रोवाइड करती है, तो अप्रॉक्स 40 टू 50 किलोमीटर की रेंज आपको इसमें फुल चार्ज में देखने को मिलेगी। एक ध्यान करने की चीज़ ये है कि अगर बैटरी का वोल्टेज काफ़ी लो आ जाता है तो इसकी स्पीड जो है काफ़ी कम हो जाएगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं 41.5 वोल्टेज आ गया है और स्पीड जो है घट के 8 किलोमीटर पर आवर की रह गई है। चार्जिंग के लिए ये चार्जर इसके साथ आता है। 48 वोल्ट का 5 एम्पियर की चार्जिंग का स्पेसिफिकेशन है। इस चार्जर के अंदर ऑटो कट ऑफ का फीचर प्रोवाइड किया गया है, तो ओवरनाइट अगर इस बैटरी को चार्ज भी किया जाए तो कुछ भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं आएगा बैटरी के लॉन्ग रन में। तो ये था इस स्कूटी का ओवरऑल review. इस कंपनी के अदर प्रोडक्ट्स की जानकारी के लिए जो इस कंपनी की वेबसाइट है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में मैंने मेंशन कर दी है, आप वहां जाके इसके अदर प्रोडक्ट्स की जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट में अपने सुझाव दीजिए।